गुड मॉनिंग स्टूडेंट, वेलकम टू अनलाइन स्टूडी, स्टेंडर फॉर्थ, सब्जेक्ट मैथमेटिक्स, टूडे विल बी डिस्कस अवाउट मल्टिपकेशन, एक्सरसाइज 4.1, पार्ट सी, पार्ट सी में क्या है, सोल यानि फैसम, एड़ 56, टू इट सेलब 10 यानि 56 को अमी क्या करनाया 10 टाइम बटर करनाया, यह इसको नोट कर सकते है, 56 को मल्टिपलाय करें क्या एगा, किसकी पुलाएगा 560, सैकंड सम में क्या है, add 90 to itself 100 time यानि 90 कितने time 100 time तो इसको हम क्या note कर सकते हैं क्या लिख सकते हैं 90 multiply 100 90 को 100 के साथ multiply करेंगे तो हमारे पास में क्या आएगा यानि 9000 उसके बाद में third sum third sum में क्या है add 115 यानि 115 to itself 1000 time यानि first sum में 10 time था second में 100 time third में क्या 1000 time 1000 time करेंगे तो इसको किसे करेंगे 115 को multiply 1000 यानि ये complete करना है उसके बाद में fourth sum find 110 यानि कितने time है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 time में तो 110 multiply 8 इसको 110 को किसे multiply करना है 8 से third or fourth sum fourth sum आपको करना है चेम पूरा करना है उसके बाद में sum number and D D sum क्या दे रखा है D sum की तरफ D sum by using suitable grouping find the flowing product हमें क्या करना है group के coding इनका product निकानना है group ऐसा त्यार करना है यादर 10 का group आए या 100 का आए 1000 का है 2 multiply 72 multiply 5 2 multiply 72 multiply 5 2 और 5 की multiply करें क्या है गाएगा 10 10 को किसके साथ multiply करेंगे 72 किसकी को बाए 720 2 second sum 5 multiply 17 multiply 20 5 को किसके साथ इनका group त्यार करेंगे 5 और 20 गूर्ट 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 का आएगा 100 को किसके साथ multiply करेंगे 17 के साथ तो क्या हैगा 1700 3rd sum में 4 multiply 38 multiply 25 किसका group त्यार करेंगे 4 multiply 25 का और किस से multiply करेंगे 38 से यानि यहाँ पी किसका group त्यार हो जाएगा 100 का इसके बाद 4th 63 multiply 4 125 इसका group त्यार करेंगे तो किसके इकूल आजाएगा 400 multiply 125 तो 1000 1000 का group त्यार हो जाएगा 4 multiply 125 multiply 63 यानि किसका group वहा 1000 1000 को किसके साथ multiple करना है 63 के साथ यानि 3rd or 4th 7 complete करना है Yes Thank you